हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Yamaha F G S F I version 3.0 B S six के बारे में। और इस वीडियो में Yamaha F G S B S six का full review दिया गया है। पुरानी B S four F Z की कंपैरिजन में अभी की नई एफ जी एस में क्या नए चेंजेस है और बदलाव है ये बताएंगे। दोस्तों आगे के फ्रंट व्यू की बात करेंगे तो यहाँ पे वाइजर में yamaha कंपनी का थ्री डी ग्राफिक्स दिया गया है। और आगे के हेडलैम्प की बात करें तो वो ब्लैक एलिमेंट में दो पार्ट में डिवाइड किया गया है और उसमें एलईडी का यूज़ किया गया है, इसलिए फ्रंट व्यू से देखने में F G S F I ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। और उसके साथ आगे लगी हुई साइड लाइट की बात करें तो वो भी शार्प और क्लियर दी गई है, मगर साइड लाइट फ्लेक्सिबल नहीं है, वो फिक्स आती है। दोस्तों यहाँ पे हम टायर्स की बात करें तो आगे और पीछे दोनों ही टायर 17 इंच के Tubeless Tyre आते हैं, मगर आगे के टायर की थिकनेस 100 बाई 80 की है और पीछे के टायर में 140 बाई 60 रेडियन की थिकनेस मिलती है। दोस्तों F G S F I B S six में साइलेंसर और कवर की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा और स्पोर्टी लुक दिया गया है और उसके साथ साइड फुटरेस्ट देखें तो वो भी अच्छी क्वालिटी में आते हैं। दोस्तों F G S F I B S six में अब ब्रेक कंपोनेंट की बात करें तो एफ जी एस में आगे और पीछे दोनों ही ब्रेक Disc brake में आती है, मगर आगे के व्हील में single channel A B S means anti locking brake system आती है। दोस्तों यहाँ पे हम साइड व्यू की बात करें तो F G S version 3.0 लिखा हुआ ग्राफिक्स वो भी कैपिटल वर्ड में दिया गया है, वो ज़्यादा ही अट्रैक्टिव दिख रहा है। अभी हम दोस्तों F G S F I version 3.0 के इंजन की बात करेंगे तो वो 149 सीसी का इंजन आता है, माना कि बोला जाता है 150 सीसी। इसमें air cooled fuel injection system आती है। दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो ये ऑक्सीजन सेंसर है और उसके नीचे का ब्लैक कलर का कवर है, उसे कैथोलिक कन्वर्टर कहते हैं। इसलिए F G S F I B S six के इंजन में Maximum Power की बात करें तो 12.2 B H P and 7250 R P M है और Maximum Torque की बात करें तो 13.6 N M and double five zero zero R P M आता है। दोस्तों माइलेज की बात करें तो 45 टू 47 सिटी के अंदर की देता है और हाईवे के ऊपर 50 टू 55 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज मिलती है। पीछे के व्यू की बात करेंगे तो पीछे की टेल लाइट में बल्ब आता है और दोनों ही साइड में शार्प और क्लियर दिखने वाली इंडिकेटर मिलती है। इसमें कहीं भी एलईडी का यूज नहीं किया गया है और उसके नीचे मडगार्ड देखे तो वी शेप में आता है। दोस्तों मडगार्ड की दोनों ही साइड एक्स्ट्रा ऑरेंज कलर के लाइट रिफ्लेक्टेड दिए गए हैं। F G S F I B S six में हम डिजिटल कंपोनेंट की बात करें तो यहाँ पे स्पीडोमीटर ओडोमीटर पूरा डिजिटल में दिया गया है। जहाँ पे हम डिजिटल मीटर में राइट साइड देखें तो इंडिकेटर, ए बी एस और पास का आइकॉन हाईलाइट होता हुआ दिखाई दे रहा है और लेफ्ट साइड में देखें तो न्यूट्रल और एफ आई का आइकॉन हाईलाइट हो रहा है।
दोस्तों एफ के राइट साइड के हैंडल की बात करें तो हैंडल के ऊपर इंजन ऑन और ऑफ करने के लिए रेड कलर की स्विच आती है और एग्जैक्ट उसके नीचे ही सेल्फ स्टार्ट की भी अवेलेबल है। दोस्तों यहाँ पे हम आगे देखेंगे तो लेफ्ट साइड के कंपोनेंट में पास स्विच, इंडिकेटर स्विच और हॉर्न स्विच अवेलेबल है। ये सब स्विच अच्छी और प्रीमियम क्वालिटी की बनी हुई है, जो आप यूज़ करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल ही जाएगा। F G S F I version three point zero B S six में यहाँ पे हम देखेंगे तो फ्यूल टैंक काफ़ी ब्रॉड और बड़ी दिख रही है। fuel tank capacity की बात करें तो थर्टीन लीटर्स, तेरह लीटर्स की कैपेसिटी है। एफ जी एस की पूरी बॉडी बनाने में ज़्यादातर फाइबर का यूज़ किया गया है, इसलिए उसका वेट 137 kg है। दोस्तों कलर वेरिएंट के बारे में बताएं तो एफ जी एस एफ आई में पांच कलर आते हैं जो आपको डिस्प्ले पे दिख रहे हैं। Dark matte blue, matte black, metallic red grey and cyan blue and dark night. और एफ जी एफ आई में दो कलर आते हैं, metallic black and racing blue. आज के इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। दोस्तों और एक बार मैं बताना चाहता हूँ कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकॉन प्रेस कीजिए। और ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you दोस्तों।